परम पूज्य श्री स्वामी जी महाराज ने कहा, सारा जगत माया के पीछे दीवाना हो रहा है। हे प्यारे, अपना उद्धार और कल्याण जब तक तू स्वयं नहीं चाहेगा, तुझे बोध नहीं होगा, तब तक और कोई साधन ही नहीं तेरी आत्मा का मंगल और कल्याण हो जावे। हाँ, ये अवश्य है जिस पर संत की दया दृष्टि हो जाए तथा गुरुदेव का पावन प्रेम भरा आशीर्वाद मिल जाए तो उसका उद्धार हो जाना बहुत ही सुगम है। उसे प्रभु का मिलाप अवश्य हो जाता है जिस पर संत कृपा हो जावे उस पर प्रभु की बहुत ही अधिक कृपा विशेष रूप से होती है। ऐसे मानव के जीवन में किसी ना किसी दिन उसके सभी विघ्न चकनाचूर हो जाते हैं। जब संत सहारा बन जावे, पूर्ण गुरु की कृपा में दृष्टि जिस साधक के ऊपर अवतरित हो जावे, तीनों लोकों में उसकी रक्षा होती है, क्योंकि संत तो भगवान का ही रूप होते हैं। भक्त को भक्ति मार्ग पर लोगों द्वारा पैदा की रुकावटों को शरबत की तरह पी जाते हैं।
राम भक्त किसी प्रकार की रुकावट से विचलित नहीं होता। वह दृढ़व्रती, दृढ़ दृढ़ विश्वासी, पूर्ण भरोसा लिए हुए अपने गुरु द्वारा गुरु द्वारा दर्शाए मार्ग पर दृढ़ता से चलता रहता है। भक्त को कोई चिंता नहीं रह जाती, इसलिए वह सदा भजन, ध्यान, नाम जाप इसी में निमग्न रहकर प्रभु कृपा को प्राप्त करता रहता है। तब गुरु महाराज ने कहा, यह अभ्यास से ही सभी गुण और शक्तियां, सिद्धियां, सफलताएं कोई भी साधक प्राप्त कर सकता है। कोई भी दृढ़व्रती, पूर्ण समर्पित राम नाम का चोखा अभ्यास करके अपनी चेतना को जागृत कर सकता है। हर समय नाम का ध्यान करो और जो विशेष रूप से महाराज ने कहा, साथ साथ मृत्यु का विचार भी मन में लाना चाहिए। कोई रहता सदा ना जीता। अपने मान घमंड में अंड बंड मत बोल, डर जा राजा राम से, जीव ना लंबी खोल। यूं ही अभिमान में कौन मेरे जैसा है। परम पूज्य श्री प्रेम जी महाराज ने कहा। श्री स्वामी जी महाराज ने अपने सत्संगों के कोई नियम बनाए हुए हैं। अगर दैव योग से किसी मानव को सेवा का सुअवसर प्राप्त हो गया है, गुरु कृपा, श्री राम कृपा से अगर कोई सेवा प्राप्त हो गई है तो अभिमान के वश खारा ना हो जावे, ये अभिमान ना कर बैठे कौन मेरे जैसा है। और फिर अपने आप को सेवक सबसे बड़ा ना मान बैठे। परमेश्वर के पास, गुरु महाराज के पास सेवकों की कमी नहीं है। वह जिसको चाहे अपने कार्य की सेवा सौंप सकते हैं और करवा भी सकते हैं। साथ ही सर्व शक्तियों से परिपूर्ण कर सकते हैं। परम पूज्य श्री स्वामी जी महाराज ने कहा था, मनुष्य की बुद्धि सर्व वस्तुओं को नहीं जान सकती, सारे पदार्थ बुद्धि गयम नहीं है। इस कारण मनुष्य को त्रिकाल निर्भ्रांत मानना भारी भूल है कि मानव को कभी कोई भ्रांति नहीं होती। तब परम पूज्य श्री प्रेम जी महाराज ने कहा था, महाराज के जो नियम बनाए हुए हैं उनको बदलने की कोई कोशिश ना करे। उन सभी सेवकों से जो श्री राम शरणम में सेवा का कार्य कर रहे हैं। यहां मनोमुखी की उसका कोई स्थान नहीं है। कोई कॉन्स्टिट्यूशन है, कोई संविधान है, उसका पालन तो करना ही होता है। ऐसा नहीं मेरा मन करता था इसलिए ऐसा किया। गुरु महाराज ने क्या कहा हुआ है, गुरु महाराज किस विधि के अनुसार अपने कार्य करते थे, उसी का अनुकरण करना होता है।
दो ही तरह के प्राणी होते हैं, एक गुरुमुखी कि जो गुरुदेव ने कहा है, जैसा परम पूज्य श्री प्रेम जी महाराज ने किया, श्री स्वामी जी महाराज के जो कार्य है उनमें मलिनता ना आए, बिना कोई परिवर्तन किए पूरी दृढ़व्रती होकर के उन कार्यों को किया और आदेश किया कि महाराज के नियमों को बदलने की कोई कोशिश ना करे। इसलिए जिन जिन को भी जो सेवा सौंपी जाती है, पूर्ण रूप से सेवा भाव रखते हुए अपने आप को बड़ा ना मान बैठना। आज हम जिस अवस्था में हैं, यह गुरु महाराज की कृपा है। करण करावन आप अपने कार्य वह आप कर रहे हैं। मानव तो जन्म जन्मांतरों में बुरे कर्मों में लगा रहता है, मन भी मैला, कर्म भी मैला, और अपने आप को बहुत बड़ा मानना और बहुत बुद्धिमान मानना। आज गुरु महाराज के आशीर्वाद से हम सब इस भक्ति व प्रेम के उस सुपथ पर, उस मार्ग पर चले हुए हैं जो गुरु महाराज की कृपा से बड़ा सरल है, बड़ा सुगम है। मनोमुखी बनकर वाद विवाद करना और अपने आप को श्रेष्ठतम साबित करने की कोशिश करना, इससे बड़ा कोई दुर्बुद्धि नहीं होगा।
महाराज ने तो कहा मानव को निरालस होकर नाम जाप, भजन, ध्यान करते रहना चाहिए। आलस तो मृत्यु के समान है। पुरुषार्थी बनो और आगे आगे बढ़ने की भीतर उत्कंठा होवे। जहां सुधार की आवश्यकता है स्वयं भाव होवे कि मैं महाराज का कार्य और अच्छे से कैसे कर पाऊं। समर्पण। परम पूज्य श्री स्वामी जी महाराज अठानवे वर्ष की आयु, डॉक्टर संतोख सिंह ने, स्वामी जी महाराज आपकी आयु कितनी हो गई? स्वामी जी महाराज रिद्धियों सिद्धियों के स्वामी, सर्वश्रेष्ठ कार्य को करने वाले। क्या कहा? राम के दरबार में तो मैं अभी अपने आप को बच्चा ही मानता हूं। बड़प्पन का भूत गुरु महाराज में कदापि नहीं हुआ, और यही महाराज चाहते थे। भक्ति भाव में रहो, लाखों बार धन्यवाद करो अगर कोई सेवा मिल जावे, उसमें और अधिक प्रवीण हो, उसके लिए प्रयास करो और महाराज की कृपा को, श्री राम कृपा को सदैव प्राप्त करते रहो। यहां लुधियाना के कार्यक्रम कल प्रातः इस समय मैं शिमला के मार्ग पर हूंगा। रविवार को यहां श्री रामायण ज्ञान यज्ञ प्रिय रमनीक जी आरंभ करवाएंगे।
अवतरणिका से पाठ आरंभ होगा। अपनी बुद्धि अधिक लगाने की आवश्यकता नहीं। परम पूज्य श्री स्वामी जी महाराज के समय, परम पूज्य श्री प्रेम जी महाराज के समय से अवतरणिका से ही श्री रामायण जी का पाठ आरंभ हुआ करता है और वैसा ही होगा। रविवार प्रातः साढ़े आठ बजे पहले नमस्कार सप्तक का पाठ होगा, रेखा जी करवाएंगे। तत्पश्चात अवतरणिका से पाठ होगा। लगभग एक घंटा श्री रामायण जी का पाठ होगा। तत्पश्चात भजन कीर्तन और प्रिय रमणीक जी महाराज का जो मैसेज होगा उसको समझने का हम प्रयत्न करेंगे। सायंकाल की सभा रविवार साढ़े तीन से पांच होगी। इसमें सभी ने सम्मिलित होते रहना। सोमवार 26 तारीख पहला नवरात्रा है। प्रातः सभा इसी प्रकार सात से साढ़े आठ बजे तक होगी। श्री रामायण जी का ही पाठ होगा और सायंकाल साढ़े तीन से पांच ये इसी प्रकार से श्री रामायण ज्ञान यज्ञ के पाठ चलते रहेंगे। मैं रविवार देर रात्रि शिमला से वापस आ जाऊंगा। सोमवार प्रातः की सभा में मैं स्वयं गुरु महाराज की सेवा में उपस्थित रहूंगा। इसी बीच अगले रविवार 2 अक्टूबर को परम पूज्य श्री प्रेम जी महाराज का प्रकट उत्सव है। यहां 2 अक्टूबर को रविवार, क्योंकि महाराज का प्रकट उत्सव है, इस शुभ अवसर पर जो हमारे पूजन की विधि है उसी प्रकार से होगी। प्रातः साढ़े आठ बजे अमृतवाणी का पाठ होगा और साथ ही गुरु महाराज को पुष्पांजलि अर्पण की जाएगी 2 अक्टूबर दिन रविवार। सारा कार्य प्रातः 10 बजे समाप्त हो जाएगा। 2 अक्टूबर सायंकाल की सभा श्री रामायण की उसी प्रकार से होगी, साढ़े तीन से पांच। 5 अक्टूबर को विजयदशमी है।
प्रातः साढ़े आठ से दस बजे तक सारे श्री रामायण ज्ञान यज्ञ का समापन हो जाएगा। इसी बीच जब दो अक्टूबर होगा, श्री रामलीला कमेटी अब की बार वहां विजयदशमी के उपलक्ष्य में मेला लग रहा है पवेलियन मॉल के सम्मुख पुरानी कचहरी सिविल लाइन्स में। तो दो अक्टूबर को रात्रि तीसरी सभा अमृतवाणी पाठ एवं भजन संध्या होगी उसी रामलीला ग्राउंड में पवेलियन मॉल के सम्मुख, उसके सामने रात्रि सात से साढ़े आठ बजे तक। ये आज सूचनाएं इसलिए दी क्योंकि मैं रविवार को हूंगा नहीं, तो सबको इन सूचनाओं को ध्यान रखिएगा। आगे रामायण ज्ञान यज्ञ में सम्मिलित होने के लिए दूसरों को भी प्रेरणा दीजिए। ये आपकी प्रेरणा दूसरों के जीवन में अवश्य प्रभाव डालती है। जब श्री रामायण का पाठ किया जाता है, सुना जाता है और दरबार में आकर नतमस्तक होते हैं, ना जाने कितने ही जन्मों के प्रारब्ध वह कट जाते हैं और श्री राम कृपा प्राप्त होती है। जितना बन सके अधिक से अधिक महाराज के नियमों में रह करके श्री राम कार्य करते रहें। अपना भजन, ध्यान, जाप, पाठ सुचारू रूप से होता रहे, इसका ध्यान रखें। हे गुरुदेव, कार्य में परमात्मन हो तो आप सहाय, अपने आशीष दीजिए, मंगल हाथ बढ़ाए। कार्य में परमात्मन हो तो आप सहाय, अपने आशीष दीजिए, मंगल हाथ बढ़ाए। जय श्री राम, जय श्री राम, जय श्री राम। सर्वशक्ति मते
मते परमात्मने श्री रामाय नमः।
सर्वशक्तिमते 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 परमात्मने श्रीरामाय नमः।
सर्वशक्तिमते परमात्मने श्रीरामाय नमः।
सर्वशक्तिमते परमात्मने श्रीरामाय नमः।
सर्वशक्तिमते परमात्मने श्रीरामाय नमः।
सर्वशक्तिमते परमात्मा।